अभी हाल ही में भारत के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, इनके द्वारा यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, संयुक्त राष्ट्र महासभा में एक जो है स्पीच दी गई, उसी स्पीच के संबंध में हम इस एडिटोरियल में बात करेंगे। Home and abroad, home का मतलब हो गया कि आपके घर में, आपके घरेलू स्तर पे, और abroad का मतलब हो गया देश के बाहर यानी कि विदेश में। तो दोनों स्तर की बात हम करेंगे कि घरेलू स्तर पर और विदेश स्तर पर, Home and abroad, घर में और घर के बाहर, देश में और विदेश में। If India is to unite polarised, देखो पोलराइज्ड का मतलब होता है ध्रुवीकृत, यानी कि पोलराइज्ड का मतलब होता है ध्रुवीकरण, पोलराइजेशन का मतलब होता है ध्रुवीकरण, ध्रुवीकरण का मतलब होता है कि लोगों का दो समूह में बट जाना, लोगों का दो विरोधी समूह में बट जाना, भाषा को लेकर, धर्म को लेकर, किसी भी मुद्दे को लेकर। तो कुल मिला के जो बटे हुए राष्ट्र हैं, अगर उन्हें भारत को एक करना है, देखो ये is to, are to, M to, is to, are to और एम टू, इनका प्रयोग किया जाता है इस तरह के सेंटेंस बनाने के लिए कि कोई काम करना है, कि कोई आपकी योजना है, इस योजना को अंजाम देना है। तो अगर भारत को जो पोलराइज्ड नेशन है उन्हें एक करना है, उन्हें यूनाइट करना है, तो इट, इट यहाँ पे आया है भारत के लिए, it must bring divisive, divisive का मतलब होता है विभाजनकारी, यानी कि बांटने वाली या बांटने वाला। फोर्सेस का मतलब हो गया यहाँ पे ताकतें। अंडर कंट्रोल, किसी भी चीज़ को अंडर कंट्रोल लाने का मतलब होता है कि अब परिस्थिति जो है वो एकदम आपके कंट्रोल में है, यानी कि अब परिस्थिति जो है वो नियंत्रित है। तो कुल मिला के अगर भारत जो देश हैं उन्हें एकीकृत करना चाहता है तो भारत को ज़रूर करना चाहिए। ब्रिंग का मतलब हो गया लाना, तो भारत को क्या लाना चाहिए कि जो भी विभाजनकारी ताकतें हैं उनको नियंत्रित करना ज़रूरी है, उनको नियंत्रण में लाना ज़रूरी है। डिलीवरिंग इंडिया's स्टेटमेंट, देखो डिलीवर जैसे स्पीच डिलीवर करना यानी कि स्पीच देना, तो स्पीच के लिए ज़्यादातर हम डिलीवर शब्द का ही प्रयोग करते हैं ना।
डिलीवरिंग इंडियाज स्टेटमेंट, तो भारत का स्टेटमेंट देते हुए, यानी कि भारत का जो बयान है वो देते हुए, कहाँ पर? At the United Nations General Assembly, कि संयुक्त राष्ट्र महासभा में भारत के बयान को देते हुए इस वर्ष external affairs minister, external affairs minister विदेश मंत्री कौन? एस जयशंकर। देखो एक्सटर्नल का मतलब क्या होता है? एक्सटर्नल का मतलब होता है बाहरी, और अफेयर्स का मतलब क्या होता है? मामले। तो कुल मिला के एक ऐसा व्यक्ति या एक ऐसा व्यक्ति जो कि बाहरी मामलों को देखता है, उसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर। इसका मतलब हो गया एक तरीके से विदेशी मामलों को जो देखता है, बाहरी मामलों को, तो उसको हमने कहा एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर। तो यूएनजीए में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भारत का बयान देते हुए जो है उन्होंने क्या बात कही? एस जयशंकर स्पोक ऑफ, देखो ये है हमारी एक फ्रेजल वर्ब, स्पीक ऑफ एक फ्रेजल वर्ब होती है। इसका मतलब होता है कि स्पीच के दौरान किसी सब्जेक्ट को मेंशन करना, उस सब्जेक्ट के बारे में कुछ कहना, उसके बारे में कुछ बताना। तो मिस्टर एस जयशंकर जो हैं उन्होंने मेंशन किया, उल्लेख किया किस चीज़ का? सेवरल, इसका मतलब होता है कई। चैलेंजेस का मतलब है चुनौतियाँ। इन इंडियाज पास्ट, तो भारत का जो बीता हुआ पास्ट है उसमें जो कई चुनौतियाँ थी उन चुनौतियों का भी उल्लेख मिस्टर एस जयशंकर ने किया। इसके अलावा पास्ट की चुनौतियाँ, वर्तमान की चुनौतियाँ और आने वाले भविष्य में हमारे सामने क्या चैलेंजेस हैं, उन सभी बातों का उल्लेख मिस्टर जयशंकर ने किया। With a special emphasis on, यानी कि स्पेशल एम्फेसिस ऑन, विशेष जोर देते हुए, यानी कि विशेष जोर किस बात पे दिया गया? द इमीडिएट शॉक्स, की तात्कालिक जो झटके लग रहे हैं। अराइज फ्रॉम, अराइज का मतलब होता है उठना, किसी चीज का पैदा होना, यानी कि वर्तमान में जो चुनौतियां हैं वो कहाँ से पैदा हो रही हैं, वे कहाँ से उठ रही हैं? From the war in Ukraine, तो वर्तमान जो चुनौतियां हैं वो पैदा हो रही है कहाँ से? कि ये जो यूक्रेन में लड़ाई चल रही है वहाँ से। इसके अलावा द कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, पेंडेमिक का मतलब होता है वैश्विक महामारी। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन महामारी जो है इसने भी कई चुनौतियां जो है हमारे सामने खड़ी कर दी हैं। इसके अलावा क्लाइमेट चेंज है, जलवायु परिवर्तन है और आतंकवाद। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो कि तात्कालिक रूप से चुनौतियों का कारण है।
इन स्टार्क कॉन्ट्रास्ट, देखो स्टार्क का मतलब हो गया बहुत ही तीव्र, बहुत ही शार्प, बहुत ही तीखा, और कॉन्ट्रास्ट का मतलब होता है विरोधाभास। विरोधाभास का मतलब होता है कि दो अपोजिट चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। तो in stark contrast to the Pakistan prime minister Shehbaz Sharif, Pakistan के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो हैं, इन्होंने भी अपनी स्पीच दी और इन्होंने जो कुछ कहा उसका बिल्कुल ठीक विरोध में मिस्टर जयशंकर ने कहा, यानी कि बहुत ही ज़्यादा विरोधाभास देखने को मिलता है इन दो व्यक्तियों की अगर हम बात करें, मिस्टर एस जयशंकर और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो हैं, इनके द्वारा जो बातें संयुक्त राष्ट्र महासभा में रखी गई उन बातों में तीव्र विरोधाभास हमें देखने को मिलता है, स्टार्क कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलता है। क्यों? अब जो मिस्टर शहबाज शरीफ हैं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, ये हु आया है शहबाज शरीफ के लिए, who made pejorative remarks. Pejorative का मतलब होता है अपमानजनक, निंदापूर्ण रिमार्क्स, कमेंट्स अबाउट इंडिया, कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो हैं इन्होंने भारत के बारे में अपमानजनक कमेंट्स किए। मिस्टर जयशंकर, और जबकि मिस्टर जयशंकर जो थे made no direct comment on Pakistan, इन्होंने किसी भी तरह का सीधा कमेंट पाकिस्तान पे नहीं किया, यानी कि किसी भी तरह की गलत टिप्पणी सीधे सीधे पाकिस्तान पे नहीं की। इसलिए लिखा है यहाँ पे कि स्टार्क कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलता है इन दोनों लीडर्स की बातों में। नॉर डिड, देखो नॉर से अगर कोई वाक्य शुरू होता है ना, इसका मतलब होता है न ही, यानी कि न तो उन्होंने ऐसा किया और न ही ऐसा किया। Nor did he directly mention India's challenges, कि मिस्टर एस जयशंकर जो हैं उन्होंने न ही इस बात का उल्लेख किया, किस बात का, nor did he directly mention India's challenges at the line of actual control. देखो L A C, line of actual control, Bharat और चीन के बीच जो सीमा रेखा है ना उसको हम बोलते हैं एल ए सी। तो भारत और चीन के बीच जो सीमा विवाद चल रहा है इसका भी डायरेक्टली उल्लेख मिस्टर एस जयशंकर ने नहीं किया। इस चुनौती का उल्लेख भी मिस्टर एस जयशंकर ने डायरेक्टली नहीं किया। ऑल्दो, यद्यपि, हालांकि, ही क्रिटिसाइज्ड, हालांकि मिस्टर जयशंकर जो थे उन्होंने आलोचना की, किसकी, चाइना की। चाइनास हैबिट, कि चाइना की जो आदत है ना, उस आदत की आलोचना मिस्टर जयशंकर ने की। क्या है चाइना की आदत? Of politicising and blocking UN security Council terrorist designations कि चाइना की अक्सर ये हैबिट हमें दिखाई देती है कि चाइना जो है राजनीतिकरण करने की कोशिश करता है। किसी भी चीज़ को पॉलिटिसाइज करने का मतलब होता है कि उस मुद्दे का, उस मुद्दे के ऊपर राजनीति करना, कि चाइना जो है हर बार राजनीति करने की कोशिश करता है और ब्लॉक करने की कोशिश करता है। किस चीज़ को? यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की, संयुक्त राष्ट्र की जो सुरक्षा परिषद है उसके द्वारा मान लो टेररिस्ट डेजिग्नेशन। देखो डेजिग्नेशन का मतलब है यहाँ पे नामित करना, कि आतंकवादियों को नामित करते हुए, यानी कि आतंकवादियों की मान लो एक लिस्ट तैयार की जाती है कि फला फला व्यक्ति जो है वो आतंकवादी है, यानी कि उनको आतंकवादी डेजिग्नेट किया जाता है। तो इस तरह का जो कदम यूएन सिक्योरिटी काउंसिल द्वारा उठाया जाता है, तो इस कदम को अक्सर ब्लॉक किया जाता है और इस कदम पर चाइना जो है राजनीति करने की कोशिश करता है। तो चाइना की ये अक्सर हैबिट रही है और इस हैबिट की आलोचना जो है मिस्टर जयशंकर ने की, लेकिन उन्होंने डायरेक्टली किसी भी तरह से जो है एलएसी को लेकर भारत और चाइना के बीच जो विवाद है उस विवाद का उल्लेख नहीं किया। His comments on Ukraine were watched. His comments कि जो भी टिप्पणियां मिस्टर एस जयशंकर ने यूक्रेन को लेकर की है ना, यूक्रेन के ऊपर उन्होंने जो भी टिप्पणियां की, उन टिप्पणियों को जो है बहुत ही क्लोजली वॉच किया गया, उन टिप्पणियों को देखा गया। क्यों ऐसा? इसलिए एज, ऐसा इसलिए as they came days after Prime Minister Narendra Modi was lauded. क्यों? क्योंकि मिस्टर एस जयशंकर ने जो कमेंट्स किए यूक्रेन के संबंध में, वे कमेंट्स आए कुछ दिनों के बाद, कुछ दिनों के बाद after Prime Minister Narendra Modi was lauded. देखो लॉडेड, इसका लॉर्ड का मतलब होता है किसी की तारीफ करना, किसी की प्रशंसा करना, बाय वेस्टर्न कंट्रीज। देखो क्या हुआ था कि जो पश्चिमी देश हैं उन पश्चिमी देशों के द्वारा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की तारीफ की गई थी और इसके बाद में मिस्टर जयशंकर के ये कमेंट्स आए, इसलिए इनको जो है वॉच किया गया, देखा गया। अब जो पश्चिमी देश हैं इन्होंने मिस्टर नरेंद्र मोदी की तारीफ किस लिए की थी? इस बात के लिए, for telling Russian President Vladimir Putin. Russia के जो प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्हें ये बताने के लिए, यानी कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को ये बताया था क्या, दैट कि द इरा, इरा का मतलब होता है युग, era of war is over, कि युद्ध का युग समाप्त हो गया है।
अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की मिस्टर पुतिन से मुलाकात हुई थी। तो इस मुलाकात के दौरान मिस्टर मोदी ने पुतिन से कहा था कि वार का जो युग है वो समाप्त हो गया है। और ये जो बात मिस्टर मोदी ने कही थी, इसी बात के लिए पश्चिमी देशों के द्वारा मिस्टर मोदी की जो है तारीफ़ की गई थी। और इसके बाद में अब मिस्टर जयशंकर ने कमेंट्स किए हैं यूक्रेन के संबंध में, इसलिए उन कमेंट्स को वॉच किया गया, उन कमेंट्स को देखा गया। मिस्टर जयशंकर एक्सपेंडेड, एक्सपेंड का मतलब होता है विस्तार करना। On mister Modi's theme, theme का मतलब होता है एक पर्टिकुलर विषय, एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट। विदाउट सीमिंग, देखो सीम का मतलब होता है प्रतीत होना, विदाउट सीमिंग टू आइदर। तो देखो मिस्टर जयशंकर जो थे उन्होंने क्या किया, मिस्टर मोदी की जो थीम है उसको एक्सपेंड किया, उसका और ज़्यादा विस्तार किया। विदाउट सीमिंग, बिना प्रतीत होते हुए, टू आइदर, आइदर का मतलब होता है न तो, टू आइदर क्रिटिसाइज रशिया और कंडोन। देखो कंडोन का मतलब होता है उपेक्षा करना, जानबूझकर अनदेखा करना, उसको बोलते हैं कंडोन करना। कि without seeming to either criticise Russia और कंडोन इट्स एक्शन, यानी कि मिस्टर जयशंकर ने मोदी की थीम को, यानी कि मोदी ने जो कुछ बातें कही थी उन्हीं बातों को एक्सपेंड करते हुए उन्होंने और बातें कही, लेकिन बातें उन्होंने इस तरह से कही कि वे इस तरह से प्रतीत नहीं हुए कि न तो वे रशिया को क्रिटिसाइज करते हुए नजर आए और न ही रशिया के जो भी एक्शंस हैं उन एक्शंस की उपेक्षा या अनदेखी करते हुए नजर आए। देखो थोड़ा सा हल्का सा कॉम्प्लिकेटेड है सेंटेंस कि भाई मिस्टर जयशंकर ने अपनी बातों को रखा, लेकिन अपनी बातों को रखने के दौरान न तो अपनी बात जब वो कह रहे थे ना, तो न तो वे इस तरह से प्रतीत हुए कि मानो रशिया को क्रिटिसाइज कर रहे हो, और न ही वे इस तरह से प्रतीत हुए कि रशिया के कदम की अनदेखी कर रहे हो। तो कुल मिला के बहुत ही डिप्लोमेटिक तरीके से मिस्टर जयशंकर ने अपनी बात को रखा। इंस्टीड, इंस्टीड का मतलब होता है के बजाय। He said, mister Jaishankar ने कहा, इंडिया स्टैंड्स ऑन, देखो स्टैंड्स ऑन इसका मतलब है आप किस पक्ष में हो, आप किस साइड में हो। तो मिस्टर जयशंकर ने कहा कि India stands on the side of peace, कि भारत जो है शांति के पक्ष में है।
Of respect for the UN charter. देखो चार्टर का मतलब होता है अधिनियम, कि भाई कोई पर्टिकुलर रूल्स, नियम या कानून जो बनाए जाते हैं ना, उनको बोलते हैं अधिनियम या चार्टर। तो कुल मिला के भारत ने कहा, मिस्टर जयशंकर ने कहा कि भारत जो है शांति के पक्ष में है, भारत यूएन का जो अधिनियम है उसका सम्मान करता है। डायलॉग एंड डिप्लोमेसी, इसके अलावा भारत जो है वो डायलॉग करने यानी कि संवाद करने के पक्ष में है, कूटनीति के पक्ष में है। एंड विथ ऑल दोज, और भारत उन सभी लोगों के साथ है। नाउ ग्रैपलिंग विथ, देखो ग्रैपल के साथ में विथ प्रेपोजिशन आता है, ग्रैपल विथ का मतलब होता है जूझना, है ना, किसी चीज़ से फाइट करना, किसी चीज़ से संघर्ष करना। तो यानी कि वे सब जो कि जूझ रहे हैं किस चीज़ से, द एस्केलेटिंग, एस्केलेटिंग का मतलब है बढ़ती हुई या बढ़ता हुआ, कॉस्ट ऑफ फूड यानी कि जो खाद्य पदार्थों की बढ़ती हुई कीमतें हैं, इनसे जो लोग जूझ रहे हैं। ऑफ फ्यूल एंड फर्टिलाइजर्स यानी कि जो उर्वरक हैं, इसके अलावा ईंधन है, इसके अलावा फूड है, तो इनकी जो बढ़ती हुई कीमतें हैं, इनसे जो लोग जूझ रहे हैं उनके साथ भारत है। इस तरह की बात मिस्टर एस जयशंकर ने कही। हिज वर्ड्स वर, आगे देखते हैं, इवन हैंडेड। देखो इवन हैंडेड होने का मतलब होता है निष्पक्ष होना। इवन हैंडेड होने का मतलब होता है कि बिल्कुल उचित और बिल्कुल निष्पक्ष होना। तो मिस्टर जयशंकर के जो शब्द थे वे निष्पक्ष थे। And require global stakeholders, और मिस्टर जयशंकर के जो शब्द हैं उन उन शब्दों को जरूरत है किस चीज़ की, global stake holder. Stake holders का मतलब होता है हितधारक, हितधारक। टू कंसिडर यानी कि जो भी वैश्विक स्टेक होल्डर्स हैं, कुल मिला के उदाहरण के तौर पे हम मान लें कि यूक्रेन वार से जो भी देश प्रभावित हो रहे हैं, लगभग सभी देश प्रभावित हो रहे हैं, तो ये जो प्रभावित होने वाले देश हैं इनको हम क्या कहेंगे, स्टेक होल्डर्स कहेंगे। तो जो भी वैश्विक स्टेक होल्डर्स हैं उनको ज़रूरत है कि वे कंसीडर करें। कंसीडर करने का मतलब होता है विचार करना। किस बात पर विचार करें? दोनों चीज़ों पर विचार करें। कौन सी हैं दोनों चीज़ें? द रिस्क, रिस्क का मतलब हो गया जोखिम, खतरे। फ्रॉम द कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्ट का मतलब है संघर्ष, इन यूक्रेन। तो देखो यूक्रेन में जो संघर्ष चल रहा है उसके जो जोखिम है, जो खतरे हैं, उन पर भी विचार करना जरूरी है।
एंड फ्रॉम, और दूसरे खतरे कहाँ से हैं? यूएस ईयू लेड। देखो लेड का मतलब होता है किसी चीज़ का प्रतिनिधित्व करना। अमेरिका और यूरोपियन यूनियन, इन्होंने क्या किया है? सैंक्शंस, सैंक्शन का मतलब होता है प्रतिबंध, कि अमेरिका और यूरोपियन यूनियन ने मिलकर कई सारे प्रतिबंध लगाए हैं। किस पर? रूस पर। अब इन प्रतिबंधों के कारण क्या हो सकता है? दैट, दैट यहाँ पे आया है इन सैंक्शंस के लिए। कुड, कुड यहाँ पे आया है फ्यूचर पॉसिबिलिटी के लिए, कि संभावना बनती है। एग्जाजरबेट का मतलब होता है और खराब कर देना। एग्जाजरबेट का मतलब होता है किसी परिस्थिति को या किसी स्थिति को और ज़्यादा बिगाड़ देना। तो कुल मिला के अमेरिका <coughs> अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के द्वारा जो भी प्रतिबंध लगाए गए हैं उन प्रतिबंधों के कारण क्या हो सकता है? ये प्रतिबंध जो हैं, जो ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रेगमेंटेशन है, फ्रेगमेंटेशन का मतलब होता है बिखराव, फ्रेगमेंटेशन का मतलब होता है टूट के बिखरना, कि जो वैश्विक आर्थिक स्थिति है उसका और ज़्यादा बिखराव हो सकता है। यानी कि जो वैश्विक आर्थिक व्यवस्था है वो पहले से ही ख़राब चल रही है, लेकिन वो और ज़्यादा एग्जाजरबेट हो सकती है, यानी कि और भी ज़्यादा बिगड़ सकती है अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के सैंक्शंस के कारण। ठीक है, इसके अलावा और क्या चीज़ है जो एग्जाजरबेट हो सकती है? एंड इन्फ्लेशनरी ट्रेंड, ट्रेंड का मतलब हो गया चलन, है ना। इन्फ्लेशनरी, देखो इन्फ्लेशन का मतलब होता है मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति का मतलब होता है महंगाई। तो कुल मिला के अमेरिका और यूरोपियन यूनियन ने जो यूरोपियन यूनियन ने जो प्रतिबंध लगा रखे हैं उनके कारण लगातार जो है महंगाई, है ना, मुद्रास्फीति का ट्रेंड जो है वो बढ़ता जा रहा है। इसके अलावा जो वैश्विक आर्थिक स्थिति जो है उसमें फ्रेगमेंटेशन देखने को मिल रहा है, उसमें बिखराव देखने को मिल रहा है। और ये सैंक्शंस अगर लगातार बने रहते हैं तो परिस्थिति जो है वो और भी ज़्यादा एग्जाजरबेट हो सकती है, और भी ज़्यादा ख़राब हो सकती है। तो कुल मिला के मिस्टर जयशंकर ने अपने जो शब्द रखे वे शब्द जो है वे बड़े ही निष्पक्ष थे, यानी कि उन मिस्टर जयशंकर ने जो है दोनों बातों को इंक्लूड किया। उन्होंने कहा कि भाई ये जो यूक्रेन में जो संघर्ष चल रहा है इसके कारण जो है खतरे हैं उन पर विचार करना जरूरी है सभी हितधारकों को। और साथ ही साथ दूसरी बात उन्होंने कही कि अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के द्वारा जो प्रतिबंध लगाए गए हैं वे प्रतिबंध जो हैं परिस्थितियों को और भी ज़्यादा बिगाड़ सकते हैं। द प्रोग्नोसिस, प्रोग्नोसिस का मतलब होता है निदान, सीम्स का मतलब है प्रतीत होना, इवन ब्लीकर। देखो ब्लीक होने का मतलब है जैसे हम कहें कि सिचुएशन बड़ी ही ब्लीक नज़र आती है, इसका मतलब है कि कोई उम्मीद नज़र नहीं आती।
सिचुएशन के ब्लीक होने का मतलब है कि आपको भविष्य के संबंध में कोई उम्मीद नहीं दिखाई देती या फिर बहुत कम उम्मीद दिखाई देती है। The prognosis seems even bleaker, कि ये जो पूरा की पूरा संकट है, यानी कि ये जो समस्या है, इसका निदान बहुत ही निराशा से भरा हुआ प्रतीत होता है। इवन का मतलब होता है यहाँ तक कि, कि जो निदान है वो यहाँ तक कि ऐसा लगता है कि और भी ज़्यादा निराशा से भरा हुआ है। ब्लीकर, देखो ये जो ब्लीक है ना, इसकी कंपैरेटिव डिग्री है, यानी कि तुलनात्मक रूप से और भी ज़्यादा निराशामय भविष्य दिखाई देता है, भविष्य प्रतीत होता है। गिवन, गिवन का मतलब होता है ध्यान में रखते हुए, देखते हुए। Given that just prior to, prior to का मतलब होता है के पहले, के पूर्व, द UNGA, कि यू यूनाइटेड नेशंस की ये जो जनरल असेंबली है, इसके पहले जो कुछ हुआ था उसको ध्यान में रखते हुए, क्या हुआ था इसके पहले? Mister Putin delivered a speech, mister Putin ने एक भाषण दिया था। देखो डिलीवर स्पीच, भाषण देने के लिए हम इसको यूज करते हैं। देखो ये पर्टिकुलर शब्द आपको याद होने चाहिए कि जैसे आपने कहा कि ही डिलीवर्ड अ स्पीच, तो भाषण देने के लिए इस डिलीवर शब्द का ही प्रयोग किया जाता है। तो जैसे मान लो क्लोज टेस्ट आया हुआ है, तो वहाँ पर अगर ये शब्द दिया हुआ है आपको डिलीवर, तो इस शब्द को आपको प्राथमिकता देनी है। Mister Putin delivered a speech committing, देखो कमिट का मतलब होता है किसी चीज़ के प्रति अपना डेडिकेशन दिखाना, अपनी प्रतिबद्धता दिखाना। तो UNGA के पहले मिस्टर पुतिन ने अपना भाषण दिया था और उस भाषण में उन्होंने जो है प्रतिबद्धता दिखाई थी। किस बात के प्रति? रशिया's एबिलिटी, रशिया की क्षमता, टू यूज ऑल वेपन्स, कि उन्होंने अपने भाषण में कहा था कि भाई रशिया जो है वो एबल कंट्री है और वो अपने सारे हथियारों का प्रयोग कर सकता है। इंडिकेटिंग यानी कि ये संकेत देते हुए न्यूक्लियर ऑप्शंस, न्यूक्लियर ऑप्शंस है ना, कि भाई ये विकल्प भी है हमारे पास, है ना। न्यूक्लियर ऑप्शंस का मतलब है कि परमाणु हथियारों का ऑप्शन भी रशिया के पास अवेलेबल है। इस तरह की हिंट देते हुए मिस्टर पुतिन ने भाषण दिया था। वाइल, जबकि द यूक्रेनियन प्रेसिडेंट, कि यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने कहा, said no dialogue could bring an end to the war. An end to the war का मतलब हुआ कि जो युद्ध है उसको समाप्ति की ओर लाना।
ब्रिंग का मतलब हो गया लाना, और कुड यहाँ पे आया है पॉसिबिलिटी के लिए। वाइल, जबकि यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने क्या कहा कि किसी भी तरह का संवाद जो है वह युद्ध को समाप्ति तक नहीं ला सकता। यानी कि मिस्टर ये जो है जेलेंस्की, ये यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं, तो इनका तो ये कहना है कि भाई किसी भी तरह की बातचीत जो है युद्ध को समाप्त नहीं कर सकती। कॉलिंग फॉर, देखो कॉल फॉर ये एक फ्रेजल वर्ब होती है, इसका मतलब होता है सार्वजनिक रूप से किसी चीज़ की डिमांड करना। इंस्टीड का मतलब हुआ के बजाय, कॉलिंग इंस्टीड फॉर। और जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने के बजाय, उसके बजाय उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि भाई डायलॉग से तो बात नहीं बन सकती, इसके बजाय उन्होंने इस चीज़ की सार्वजनिक रूप से मांग की। इस बात को उन्होंने सार्वजनिक रूप से कहा, किस बात को, फॉर, इस बात के लिए उन्होंने कहा फॉर मोर वेपनरी। देखो वेपनरी का मतलब होता है वेपन्स, कलेक्टिवली, है ना, कि भाई कई सारे जो हथियार हैं उनको अगर हम कलेक्टिवली एक शब्द देना चाहें तो हम प्रयोग कर सकते हैं वेपनरी का। तो कुल मिला के यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने तो इसी बात के लिए कहा है सार्वजनिक रूप से कि और ज़्यादा हथियारों की ज़रूरत है रशिया के खिलाफ, एंड अ ग्लोबल एफर्ट, और एक वैश्विक प्रयास की ज़रूरत है टू पनिश रशिया, रशिया को दंड देने के लिए एक वैश्विक प्रयास की ज़रूरत है और अधिक हथियारों की ज़रूरत है। ऐसी बात यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने कही। उन्होंने कहा कि भाई अब बातचीत जो है उससे युद्ध खत्म नहीं हो सकता, बातचीत के बजाय इंस्टीड, उसके बजाय और ज़्यादा हथियार चाहिए और एक वैश्विक प्रयास चाहिए जिसके माध्यम से रशिया को दंड दिया जाए। अबव ऑल, इन सब के ऊपर, इन सबसे सर्वोपरि, मिस्टर जयशंकर हेल्ड, देखो हेल का मतलब होता है किसी चीज़ की तारीफ करना, किसी चीज़ की प्रशंसा करना। What he called the new India, तो क्या ऐसी बात है जिस बात की मिस्टर जयशंकर ने तारीफ की कि व्हाट ही कॉल्ड, कि उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा new India under mister Modi, कि मिस्टर मोदी के नेतृत्व में जो न्यू इंडिया है उसकी तारीफ करते हुए मिस्टर जयशंकर ने कहा, क्या कहा, स्पेलिंग आउट। देखो स्पेल आउट का मतलब होता है किसी बात को क्लियरली एक्सप्लेन करना, उस बात को और ज़्यादा स्पष्ट रूप से समझाना। फाइव प्लेजेस, प्लेज का मतलब हो गया शपथ, made at the seventy fifth Independence Day anniversary. Anniversary का मतलब हो गया वर्षगांठ, कि भारत की पिचहत्तरवीं जो स्वतंत्रता की वर्षगांठ है उस वर्षगांठ पर जो पांच शपथ ली गई थी उनको और ज़्यादा एक्सप्लेन मिस्टर जयशंकर ने किया।
अब ये जो पांच शपथ हैं इनमें क्या-क्या शामिल है, विच इंक्लूड्स, इन पांच शपथ में शामिल है क्या-क्या, मेकिंग इंडिया, इंडिया को बनाना, अ डेवलप्ड नेशन बाय 2047। तो ये जो पांच शपथ ली गई उन पांच शपथ में ये बात भी शामिल है कि भारत को 2047 तक एक विकसित देश बनाना। इस बात की तारीफ मिस्टर एस जयशंकर ने की। ही एडेड, साथ ही उन्होंने इस बात को भी ऐड किया, यानी कि अपनी बात में और जोड़ा उन्होंने, दैट कि इंडिया इज रेडी, कि भारत तैयार है टू टेक ऑन। देखो ये टेक ऑन एक आपकी फ्रेजल वर्ब है, इसके कई मीनिंग होते हैं और यहाँ पर इसका मीनिंग है रेस्पॉन्सिबिलिटी लेना, जिम्मेदारी लेना। इनहेंस्ड का मतलब हुआ और ज़्यादा विकसित, है ना, और ज़्यादा डेवलप्ड, उसके लिए हम कहेंगे enhanced responsibility at the global body. Global body यहाँ पे आया है यूएन के लिए, कि ये जो कह सकते हो आप कि ये जो संयुक्त राष्ट्र जनरल असेंबली है, ये जो ग्लोबल बॉडी है, इस ग्लोबल बॉडी में भारत जो है तैयार है किस बात के लिए कि और ज़्यादा बढ़ी हुई जिम्मेदारी को भारत लेने के लिए तैयार है। साथ ही साथ मिस्टर जयशंकर जो हैं उन्होंने सार्वजनिक रूप से इस बात को भी कहा, कॉल फॉर, है ना, कई बार आ गई है ये फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है पब्लिकली किसी बात के लिए कहना, पब्लिकली किसी बात की डिमांड करना या किसी बात के लिए कहना। और उन्होंने जो है क्या कहा, उन्होंने इस बात की डिमांड की अ रिफॉर्म्ड। रिफॉर्म्ड का मतलब होता है कोई चीज़ जिसमें आपने सुधार कर दिया है, रिफॉर्म का मतलब होता है सुधार कर देना, और रिफॉर्म्ड जिसमें सुधार कर दिया गया है। अ रिफॉर्म्ड यूएन, उन्होंने कहा कि भाई ये जो यूएन है, यानी कि ये जो संयुक्त राष्ट्र जनरल असेंबली है, इसमें और ज़्यादा सुधार की ज़रूरत है। With an expanded security council, कि एक्सपेंडेड, एक्सपेंड का मतलब क्या होता है, विस्तार करना, एक्सपेंडेड का मतलब है कि जिसका विस्तार कर दिया गया है। देखो वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग एक कंप्लीट एक्शन को दिखाने के लिए किया जाता है, ठीक है ना। तो कुल मिला के मिस्टर जयशंकर ने क्या कहा है कि भाई एक रिफॉर्म्ड यूएन होना चाहिए जिसमें कि जो सिक्योरिटी काउंसिल है, सुरक्षा परिषद है, उसका और ज़्यादा विस्तार हो, है ना, यानी कि विस्तारित सुरक्षा परिषद के साथ एक रिफॉर्म्ड यूएन होना चाहिए। इस बात की डिमांड मिस्टर एस जयशंकर ने की।
एज अ मीन्स, साधन के रूप में, as a means at righting. देखो राइटिंग का मतलब है यहाँ पे किसी चीज़ को ठीक करना। मान लो कोई बात गलत हुई है उसे ठीक करना, उसके लिए कहा गया राइट, उसको राइट करना। एट राइटिंग द इनजस्टिस, अन्याय, done to the global south, कि पूरे विश्व का जो ग्लोबल साउथ की अगर हम बात करें कि विश्व का जो दक्षिणी क्षेत्र है इसके प्रति जो अन्याय किया गया है उस अन्याय को ठीक करने के लिए एक साधन के रूप में जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसको और ज़्यादा एक्सपेंड किया जाए। यानी कि फ़िलहाल क्या है कि संयुक्त राष्ट्र की जो सुरक्षा परिषद है उसमें बहुत ही गिने चुने देश शामिल हैं, तो उसमें क्या किया जाए, जो ग्लोबल साउथ है उन देशों की भागीदारी भी बढ़ाई जाए और इस तरह से जो है और सुधार किए जाएं। द ईयर अहेड, कि आगे आने वाला जो साल है, वेयर जिसमें कि इंडिया विल होस्ट, यानी कि 2023 की बात हो रही है, होस्ट का मतलब है यहाँ पे मेजबानी करना। Where India will host the G twenty summit. Summit का मतलब होता है सम्मेलन या मीटिंग, कि आगे आने वाला जो साल है यानी कि 2023 जो है उसमें क्या होगा, भारत जी ट्वेंटी समिट की मेजबानी करेगा। तो इस आगे आने वाले साल में क्या होगा, विल नो डाउट, इस बात में कोई शक नहीं है कि आगे आने वाले साल में क्या होगा, टेस्ट द विल. विल का मतलब है यहाँ पे आपकी इच्छा शक्ति, ध्यान रखना यहाँ पे विल कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है, यहाँ विल का मतलब है इच्छा शक्ति। टेस्ट द विल का मतलब है इच्छा शक्ति का परीक्षण, यानी कि आगे आने वाले साल में भारत की इच्छा शक्ति का परीक्षण होगा। And the ability of the Modi government, साथ ही साथ मोदी गवर्नमेंट की जो एबिलिटी है, मोदी गवर्नमेंट की जो क्षमता है, उसकी जो योग्यता है, उसका भी परीक्षण आगे आने वाले साल में देखने को मिलेगा। किस एबिलिटी की बात हो रही है यहाँ पे, मोदी गवर्नमेंट की किस एबिलिटी की बात हो रही है, to play the role. Play the role का मतलब होता है भूमिका निभाना। Of global uniter, global uniter का मतलब हुआ कि विश्व को जोड़ने वाला, कि विश्व को जोड़ने वाले के रूप में भारत की या मोदी गवर्नमेंट की भूमिका जो है उसका परीक्षण भी आगे आने वाले साल में होगा। And what Mister Jaishankar called a bridge between, और इस बात का भी परीक्षण होगा। एंड और किस चीज का परीक्षण होगा, इस बात का भी परीक्षण होगा। क्या है वो चीज जिसका परीक्षण होगा, मिस्टर जयशंकर ने कहा है, क्या कहा है, कॉल्ड अ ब्रिज Between nations polarised by bitter divides. देखो बिटर का मतलब क्या होता है? कड़वाहट से भरा हुआ कोई चीज़ है ना जिसमें कड़वाहट मौजूद है। मान लो कोई दो व्यक्ति हैं, उनके बीच अनफ्रेंडली रिलेशंस हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे? बिटर रिलेशंस। डिवाइड्स है ना, विभाजन हो गए। तो कुल मिला के जो कड़वाहट से भरे विभाजन के कारण कई देश बटे हुए हैं, उनको जोड़ना है ना, उनके लिए जो ब्रिज का काम करेगा, ऐसी भूमिका भारत निभाएगा। तो भारत ने ये जो इच्छा दिखाई है, तो इसमें भारत कितना सफल होगा ये आगे आने वाले समय में पता चलेगा। इट इज़ अ गोल, ये हमारा गोल है, ये हमारा उद्देश्य है। विच क्या है हमारा गोल? कि भारत जो है वो एक ग्लोबल यूनाइटर है, यानी कि पूरे विश्व को जोड़ने वाला है। अगर ये आपका गोल है तो which will only be achievable. Achievable का मतलब है प्राप्त करने योग्य। तो ये गोल जो है प्राप्त करने योग्य होगा कब? If New Delhi is able to play a similarly uniting role, कि अगर जो न्यू दिल्ली, यानी न्यू दिल्ली से मतलब है यहाँ पे भारत सरकार जो है, if New Delhi is able, अगर भारत जो है सक्षम है किस रूप में, टू प्ले अ सिमिलरली, इसी तरह का यूनाइटिंग रोल का मतलब है जोड़ने वाला, जोड़ने वाली भूमिका, इन इट्स ओन नेबरहुड, कि भारत अपने पड़ोस में जो पड़ोसी मुल्क हैं, खास करके पाकिस्तान और चाइना, है ना, खास करके भारत अगर अपने पड़ोस में जो मुल्क हैं, अपने पड़ोस में जो राष्ट्र हैं, अगर उनको भी भारत जो है जोड़ने में अपनी भूमिका निभा पाने में सक्षम होता है, तभी जाके ये गोल अचीव हो पाएगा आपका, कौन सा? ग्लोबल यूनाइटर वाला। और भारत अगर ये कर पाता है, क्या? ब्रिंग, लाना, पोलराइजिंग एंड डिवाइसिव फोर्सेस, कि जो ध्रुवीकरण करने वाली ताकतें हैं, डिवाइसिव फोर्सेस हैं, जो विभाजनकारी ताकतें हैं विद इन इंडिया, भारत के भीतर जो भी विभाजनकारी ताकतें हैं, जो भी पोलराइजिंग फोर्सेस हैं, यानी कि लोगों को दो विरोधी ग्रुप्स में बांटने का काम करती है, इस तरह की जो ताकतें हैं उन्हें अगर भारत ला पाता है अंडर कंट्रोल, यानी कि इस तरह की ताकतों को अगर भारत कंट्रोल कर पाता है, तो ये यहाँ पर कुल मिला के भारत जो है अगर घरेलू स्तर पर अच्छी भूमिका निभा पाता है और देश को और अपने पड़ोसियों को यूनाइट कर पाता है, तभी जाके ये बात संभव हो पाएगी कि भारत जो है ग्लोबल यूनाइटर की भूमिका निभा सके।